अनम_फाउंडेशन के संस्थापक सय्यद_मोहम्मद_शमीम को दिलीप_सेन द्वारा महाराष्ट्र_गौरव_अवार्ड2024 से सम्मानित किया गया। जी हां, आपको बता दें कि दहिसर पूर्व स्थित राजश्री हॉल के परिसर में दैनिक मुंबई अमरदीप के 15वें एनुअल फंक्शन में महाराष्ट्र_गौरव_अवार्ड2024 में मशहूर संगीतकार दिलीप_सेन के हाथों अनम_फाउंडेशन के संस्थापक सय्यद_मोहम्मद_शमीम को उनके द्वारा किए गए अच्छे कार्यों को देखते हुए सम्मानित किया गया। इस अवसर पर मंच पर कई विशेष अतिथियों की मौजूदगी खास रही। बता दें कि अनम_फाउंडेशन के संस्थापक सय्यद_मोहम्मद_शमीम ने पिछले कई सालों से अपने संस्था के माध्यम से तमाम जनमानस की मदद करते आ रहे हैं। उनका बेहतरीन योगदान एजुकेशन, पुलिस प्रशासन और कई जरूरतमंदों की हर संभव मदद करने में रहा है। सय्यद_शमीम का कहना है कि हम जनमानस के बीच में रहना और उनकी जरूरत को समझकर हर संभव मदद करना ही उनकी संस्था का प्रयास है।
नमस्कार, मेरा नाम सय्यद_मोहम्मद_शमीम है। मैं अनम_फाउंडेशन का प्रेसिडेंट हूँ और Mumbai अमरदीप महाराष्ट्र_गौरव_अवार्ड2024 से मुझे नवाजा गया। आ, मेरे बहुत सारे कार्य को देखकर उन्होंने मुझे ये अवार्ड से सम्मानित किया। मेरा एक फाउंडेशन है अनम_फाउंडेशन, जिसके तहत मैंने बॉम्बे महाराष्ट्र में बहुत सारे काम किए। आ, स्कूल के बच्चों के लिए, आ, पुलिस स्टेशनों के लिए, आ, सोशल वर्क में बहुत सारे काम हमने किए और आगे भी बहुत सारे काम करना चाहता हूँ। आज मुझे आज मुझे इस मंच पे बॉलीवुड के बहुत बड़े संगीतकार दिलीप_सेन जी के हाथों से अवार्ड से सम्मानित किया गया और, और बहुत सारे लोगों को भी ये अवार्ड से सम्मानित किया गया।
मुझे और
आ, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरे काम को, आ, मेरे, मेरे, मेरे सोशल वर्क को लोगों, लोग अपने सराहना करते हैं और मुझे अवार्ड से नवाजते हैं। मुझे खुशी होती है कि मुझे भी वो लोग मुझे इस लायक समझते हैं। मैं उन सब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और इससे पहले भी मुझे बहुत सारे अवार्ड से सम्मानित किया गया और मुझे बहुत खुशी मिलती है और बहुत अच्छा लगता है और आगे काम करने का आ, मौका मिलता है। ऐसा लगता है खुद को आ, कुछ अच्छा करूँ मैं और लोगों के लिए बहुत सारे काम करूँ मैं।
सैयद जी, जो आपकी अनम_फाउंडेशन है उसके माध्यम से आप क्या क्या करते हैं, जरा सा बताना चाहेंगे?
जी, मैंने काफ़ी दस साल हो गए मुझे ये फाउंडेशन को रजिस्ट्रेशन कर कर और मैंने बहुत सारे काम किए। हर जैसे स्कूलों में मैंने प्रोग्राम किए, चिल्ड्रन डे में काम किया मैंने और क्या बोलते हैं अनाथ आश्रमों में हम लोग जाकर बच्चों के लिए गिफ्ट वगैरह दिए और बहुत सारे काम करते हैं। कोरोना काल में हमने काम किया और जो भी
अनम फाउंडेशन की शुरुआत कैसे हुई? क्या सोचकर आपने, नाम भी बड़ा यूनिक है, तो किस तरह से इस नाम का चयन किया और क्या कुछ सोच के इसकी शुरुआत की, क्या था?
आ, मैं सोशल वर्क कर रहा था। आ, मुझे लगा कि एक संस्था रजिस्ट्रेशन किया जाए और इसके लिए पूरी एक कमेटी बनानी पड़ती है और फिर मुझे इसका नाम भी चुनना था। फिर मैंने बहुत ढूंढा क्या रखूँ क्या रखूँ। फिर मुझे मेरी बेटी का नाम अनम था। फिर मैंने डिसाइड किया कि अनम के नाम से रखा जाए और फिर मैंने ये संस्था का रजिस्ट्रेशन धर्म आयुक्त में अनम के नाम से किया रजिस्ट्रेशन। मैं फिर से मैं फिर से एक बार इन तमाम लोगों का, तमाम विशिष्ट लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन लोगों ने मुझे इस अवार्ड से सम्मानित किया, अनम फाउंडेशन को इस अवार्ड से सम्मानित किया। मुझे बहुत खुशी मिलती है और आगे भी मैं काम करता रहूँगा जिससे मुझे ये फिर से अवार्ड मिले और मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं उन विशेष लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ। Thank you.